नानी दमणा विसाल बार मां गद पेली अपरिल ना रोज अंधा धूंद फाइरिंग करी अजय पटेल उर्फे अजय मांजर तथा दिरेंदर उर्फे दीरू पटेल नी चक्चारी थाध्या प्रक्रमा दमण पोलिसे एक आरोपी ना यूपी ना अलहाबाद थी दर पकड कर दमणा चक्चारी डबल मडर केस मां पोलिसे CCTV फुटेज तता टेक्निकल अनलिसिस ना अधारे सगन तपास करी अगुना मां संडू वाईला मूर यूपी ना अलहाबाद जिलाना नवागर तालुकाना मुबारक पूर्ण वतनी अन्य अंधावाद ना वटवा रोड खाते अरोपी नूर मुहम्मद सिद्धिक नी धर पकड करी दमण लावी वदू तपास माटे कोट मां ती आंट डिवसना रिमांड मेड़ विया हता दमणा डाबेल खाते अवेल विशाल बार मा थेर अचक्चारी थत्या प्रक्रण मा चार्ज इतला सार्च सूटर उना फुटेज सीजी टिवी कैमेरा मा कैट थे गया हता जमाथी एक आरोपी मौजम सिद्धिक नी धर पकड करवा मा आवी हती दमण पोलिसे डबल मडर के संग प्रदेशना डी आई जीपी जीएस कुमार सीं तथा दमणा एसपी सेजु कुरू विला अने एसडिपी और रविंद्र कुमार ना मारतेशन हिटर नानी दमण पोलिस मतकना पियाई पंक श्टंडेल सहित नी टी में सफर्थाती उकेली हत्यार आउपे की एक नूर मौजम सिद्धिक नी धर पकड करिया थी जैसर के आपको मालूम है कि एक तारिक एक अप्रेल को विशाल बार में कुछ अज्यात सूटरों ने गोलियां चलाई थी और जिसके तहत आजे रमन पटेल और धिरेंदर पटेल की हत्या हो गई थी जिसमें फायर नूमर 39 अबली 18 हमने रेइस्टर किया थी यह एक संसनी केज हत्या थी इसलिए हमारी पूरी टीम रमन पुलिस की पूरी की पूरी टीम दो मेने से लगातार काम करती रही जो शूटर्स थे उनकी प्लानिंग बहुत ही धंग से की गई थी इसलिए उन्होंने कोई ऐसा ट्रेस नहीं सोड़ा था जिससे हम उस तक पहुंच सके लेकिन हमारी टेकनिकल टीम और जो हमारी टीम दो टीम यूपी में लगातार दो मेने से काम करती रही उस टीम ने अल्टिमेटली दो तारीक को जो चार शूटर्स जिसकी वीडियो में तस्वीर आई है उसमें से एक जिसका नाम नूर मौजम है उसको गिरपतार करने में कामयाब हुई जिसको वहां से ट्रांजिट रिमांड के तहति यहां लाए गया और यहां कि मुनिस्टेट ने आट दिन की पुलिस रिमांड दी है जिससे फरदर फूस ताश की जाएगी और जो इतना इतनी बड़ी साजिस है उसके पीछे और क्या-क्या हुआ है उसको सामने लाए जाए जाए इसका कोई बैगरांड रहा है अभी तक के पुछतास में नहीं आया है सामने यह मुलता यूपी का रहने वाला है और फिलाल आमदावाद में अपने परिवार के किसे ने सोपारी दी थी लेकिन किस ने दी थी उस तक पहुचने से पहले अभी मैं कुछ नहीं बताना चाहूंगा